स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। इसरो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार श्रीहरिकोटा की तरफ से आई हुई वैकेंसी के ऑनलाइन फॉर्म के बारे में आज वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस हम लोग देखेंगे। रजिस्ट्रेशन से लेके प्रिंट तक का पूरा प्रोसेस आप अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से कर सकते हैं। तो वीडियो अंतिम तक देखिएगा एंड चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। यहाँ पे अलग अलग पोस्ट की वैकेंसीज आई हैं जिसमें twelfth pass, ITI pass, diploma pass out candidate, degree candidate सभी के लिए वैकेंसीज हैं। तो आप सब इसी तरीके से अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। प्रोसेस सभी का सेम होगा। नोटिफिकेशन अगर आपने नहीं देखा है तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक हम यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, यहाँ से आप लोग एक बार नोटिफिकेशन जरूर देख लीजिएगा। इस पर एक डिटेल्ड वीडियो भी हमने बना दिया है, अगर उसे भी आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक है, उसको भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सारी चीज़ें वहाँ पर हमने अच्छे से एक्सप्लेन कर दी हैं। सभी कैंडिडेट अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है, कैटेगरी सर्टिफिकेट जिसे कहते हैं, डिजिटल फोटो व सिग्नेचर इस साइज में रख लेंगे। अगर इस साइज में आप नहीं कर पाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो होगा फ़ोटो रिसाइज कैसे करें, उसे देख के आप अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से फ़ोटो को भी रिसाइज कर सकते हैं, जिस भी साइज जिस भी पिक्सल में कहा गया है उसमें। फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है 17 मई 2023 है, उसके पहले पहले आप सबको फॉर्म फिलअप कर लेना है। फॉर्म फिलअप करने से पहले हमें क्या करना होता है, रजिस्ट्रेशन। तो सबसे पहले आप लोग क्लिक कर लेंगे रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर। जैसे आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको ईमेल आईडी इंटर करनी, कंफर्म करना है, मोबाइल नंबर देने से कंफर्म करना है और कैप्चा कोड इंटर करने के बाद रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इंटर करके क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल व आपके ईमेल आईडी दोनों पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे इंटर करना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आपको अपना एक पासवर्ड बनाना है जो कि अल्फ़ा न्यूमेरिक होना चाहिए। पासवर्ड आप ऐसे कुछ भी बना सकते हैं, बट कोशिश किया करिए हमेशा alpha numeric and special character भी चाहे तो रख करिए। वो इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। यही पासवर्ड आपका हमेशा आपके लॉगिन में काम आएगा। जैसे आप सबमिट करेंगे आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आपके सामने सारी पोस्ट, इनमें कितनी वैकेंसी है और इसमें रिजर्वेशन डिटेल किस कैटेगरी की कितनी वैकेंसी है, वो सारी चीज़ें आपके सामने ओपन हो जाएंगी। आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें उस पर आपको सामने जो लॉगिन वाला आइकन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। अब इसमें जैसे वैकेंसी देखें, इलेक्ट्रीशियन की है, फिटर की है, electronic mechanic, diesel mechanic, instrument mechanic, plumber, pump operator, सभी की है। तो आप जिस भी ट्रेड में अप्लाई करना चाहें, यहाँ पे जैसे देखिए हम इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक अगर सेलेक्ट कर लेते हैं तो आईटीआई कैंडिडेट टेक्नीशियन बी की पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, हमने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है उसमें। आप लोगों को ये मौका छोड़ना नहीं चाहिए क्योंकि यहाँ पे सैलरी बहुत अच्छी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। भले एक पोस्ट हो, आप अप्लाई कीजिए एंड कमर कस के एकदम इसमें मेहनत कीजिए, ठीक है। सिलेबस का वीडियो एंड डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर का, जिससे आप इसमें सिलेक्शन ले सकें। इससे पहले देखा आपने बी आर सी में वैकेंसी आई है जिसमें एज लिमिट भी कम रखी गई, जबकि यहाँ पे आप देख रहे हैं एज लिमिट कितनी अच्छी खासी आप लोगों को दी गई है, ठीक है। तो आप आसानी से, अगर आप ज़्यादा एज के हैं तब भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लॉगिन के लिए आपको अपनी रजिस्टर्ड मेल आईडी एंड जो आपका पासवर्ड आपने बनाया था वो इंटर करना, कैप्चा कोड इंटर करके लॉगिन पे क्लिक कर लेना है।
जैसे आप लॉगिन करेंगे आपके सामने इस तरह से यहाँ पे लॉगिन वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब इसमें सबसे पहले आपको अपनी बेसिक डिटेल देनी है। बेसिक डिटेल में सबसे पहले आपको अपना नाम एंटर करना है। यहाँ पे नाम के लिए आप सबसे पहले अपना यहाँ पे टाइटल सेलेक्ट करेंगे जो आप लगाते हैं स्टार्टिंग में, मिस्टर, ठीक है। फिर आपका जो नाम है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। ये हम सैंपल के तौर पे आपको फॉर्म भर के बता रहे हैं, आप लोग अपना एक्चुअल जो नाम है टेंथ की मार्कशीट में उसी को यहाँ पे एंटर कीजिएगा। अब आपको अपने पापा का नाम एंटर करना है, then आपको अपनी मम्मी का नाम यहाँ पे एंटर करना है। स्पेलिंग वगैरह चेक करके मेंशन कीजिएगा। ये चीज़ें इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर अपना देना है एफएससी कोड के साथ, क्योंकि आप सबको पता जो यहाँ पे फीस लगने वाली 500 S C S T P W D candidate, women candidate की पूरी फीस वापस होगी। जनरल और ओबीसी कैंडिडेट की इसमें से सौ रुपये कट के चार सौ रुपये वापस होगी अगर आप एग्जाम अटेंड करते हैं उस केस में। तो आपको अपनी बैंक का यहाँ पे नाम भी लिख देना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मान लीजिए है तो आप उसको लिख देंगे, ठीक है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट है आप अपना आईएफएससी कोड, आपके पासबुक में वैसे तो रहता है, अगर आपके पास पासबुक का कुछ नहीं तो आप इंटरनेट से भी खोज सकते हैं, उसको आपको एंटर कर देना है। फिर आपको यहाँ पे एग्जाम सिटी चूज करनी है, ऑल ओवर इंडिया में आप कोई भी एग्जाम सिटी जहाँ आपको नियरेस्ट लगे वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, ठीक है। तीन सिटी आप यहाँ दे सकते हैं टोटल, इन तीनों सिटी को आप अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग चूज कीजिएगा, ठीक है। ये तीनों सिटी चूज करने के बाद आप लोग क्या करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अब पर्सनल डिटेल में आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी चूज़ करनी है, आपकी जो भी कैटेगरी हो। यहाँ पे हम रिजर्व कास्ट इसलिए चूज़ कर रहे हैं कि हम देखेंगे कि आगे आप लोगों को यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करने की बात आती है या नहीं। तो यहाँ पे हम चूज़ कर लेते हैं ओबीसी। ओबीसी चूज़ करने के बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, then marital status select करना है आपको। इसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस अपना एंटर करना है, ठीक है। एड्रेस एंटर करने के बाद आपको फिर से सेव एंड नेक्स्ट करना है। आधार नंबर यहाँ पे मैंडेटरी फील्ड नहीं दिख रहा है, इसलिए हम यहाँ पे एंटर नहीं कर रहे हैं। अगर एरर आती है तो फिर ज़रूर एक बार देखेंगे एंटर करके। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन आप यहाँ पे डाल सकते हैं, जो भी आपके नियरेस्ट रेलवे स्टेशन हो उसे आप एंटर कर सकते हैं। क्या आप पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं? अगर यस तो यस करिए, अदरवाइज़ नो करिए। अगर यस करेंगे तो इसका डिटेल आपको देना पड़ेगा। एक्स सर्विसमैन है तो यस कीजिएगा, अदरवाइज़ नो कर दीजिएगा, नहीं तो आगे प्रॉब्लम हो सकती है आपको। अब हम सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो बिना आधार नंबर के भी आप फॉर्म भर सकते हैं, कोई एरर यहाँ पे नहीं आई है, पर्सनल डिटेल सेव हो चुकी हैं। अब आती है एजुकेशनल डिटेल की बारी। यहाँ पे टेंथ एंड आईटीआई मांगा गया योग्यता इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड के लिए, तो यहाँ पे आपके पास वो योग्यता है या नहीं, आप येस पे क्लिक करेंगे। देन मंथ एंड ईयर आप उसे कब पास किए हैं, ठीक है, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो चलिए एंटर कर लेते हैं यहाँ पे। इसके बाद है क्लास या डिवीजन इसेंशियल क्वालिफिकेशन, आप इसमें किस क्लास में पास हुए, पास हैं, फर्स्ट डिस्टिंक्शन जो भी है, तो आप यहाँ पे वो चूज कर सकते हैं, ठीक है। यूनिवर्सिटी या बोर्ड का आपको यहाँ पे नाम डालना है तो आप उसको एंटर कर सकते हैं। एनसीवीटी है तो एनसीवीटी आप डाल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ duration of course one year है तो वन ईयर सेलेक्ट करिए, टू ईयर्स है टू ईयर सेलेक्ट करिए। मार्क्स टाइप क्या रहा, मार्क्स थे या सीजीपीए सिस्टम था, तो अगर मार्क्स है तो मार्क्स सिस्टम लिखिए, अगर सीजीपीए है तो आप वो यहाँ पे मेंशन करेंगे, ठीक है। तो मार्क्स सिस्टम चूज कर लेते हैं।
मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे कितना था वो आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। मार्क्स आपने सिक्योर कितने किए यहाँ पे वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो है परसेंटेज एंटर कर देंगे। तो यहाँ पे जैसे आपने मार्क्स एंटर कर लिया, परसेंटेज भी आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा खुद से, ध्यान दीजिए ऑटोमेटिकली नहीं आएगा। टेंथ या एसएससी, अब टेंथ की आपको यहाँ पे डिटेल देनी, बोर्ड का सबसे पहले आपको नाम देना है, जो बोर्ड का नाम आप लिखेंगे। इसके बाद आपको मैक्सिमम मार्क्स कितने थे वो आपको लिखना है। इसके बाद आप यहाँ पे कितने नंबर आपको जो है प्राप्त हुए वो लिखना है। फिर यहाँ पे आपको परसेंटेज लिख देना है, ठीक है। डेसिमल के दो कैरेक्टर तक भी आप परसेंटेज यहाँ पे लिख सकते हैं। एक बार जस्ट ट्राई कर लेते हैं क्या ऐसा होता है। जी हाँ, तो डेसिमल के दो डिजिट तक आप लिख सकते हैं अगर चाहें तो। इसे हम seventeen point seventy point zero zero भी कर सकते हैं। सेम आईटीआई के परसेंटेज को भी हम सेवेंटी पॉइंट जीरो जीरो कर सकते हैं। आप अपना जो एक्चुअल परसेंटेज है उसे कैलकुलेट करके लिखिएगा। अगर आपने इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या अदर एजुकेशन आपके पास है तो आप उसका डिटेल दे सकते हैं। कोई एक्सपीरियंस आपके पास है तो उसका भी डिटेल दे सकते हैं। अगर नहीं है तो सिंपली सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आती है बारी, क्या आप एम्प्लॉयड हैं। अगर आप कहीं काम कर रहे हैं ऑलरेडी तो उसका डिटेल आप दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप उसको नो कर सकते हैं। Are you having the experience in the same line or allied cadre, अगर है एक्सपीरियंस तो आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप नो कर सकते हैं। यहाँ पे फिर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है ना वो सेलेक्ट करनी है, तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। इन सब में काफ़ी सावधानी बरतिएगा आप लोग, इसको गलत मत सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं तो प्रॉब्लम आगे आपको फेस करनी पड़ सकती है। जैसे हमने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट किया, अब हम सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने आएगा डॉक्यूमेंट अपलोड करने का डिटेल। सबसे पहले आपको फ़ोटो अपलोड करनी, देन आपको सिग्नेचर अपलोड करना, फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब जब भी आप फ़ोटो अपलोड करेंगे, आपसे यहाँ पे बार बार ये एरर आ सकती हो सकता है, इसलिए आपको ऐसी फ़ोटो एडिट करनी पड़ेगी। यहाँ क्लियरली कह रहा है फ़ोटो आपका 110 140 पिक्सल्स में होना चाहिए, तो उसे आप कैसे करेंगे। फ़ोटो रिसाइज का हमने एक वीडियो बनाया, एक एप्लीकेशन है, आप मोबाइल फ़ोन से आसानी से उसकी मदद से कर सकते हैं। वो वीडियो आप देख के ज़रूर अपनी फ़ोटो रिसाइज कर लीजिएगा। हम यहाँ पे कर लेते हैं फ़ोटो व सिग्नेचर पहले रिसाइज। यहाँ पे हमने सिंपली उसी एप्लीकेशन से किया, with in ten to twenty second ये फोटो एंड सिग्नेचर दोनों रिसाइज हो गए। अब यहाँ पे हम सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अब आपके सामने एक डिक्लेरेशन ओपन होगा। इस डिक्लेरेशन को आपको देखना है, इसके साथ आपको मेक पेमेंट व प्रीव्यू का एक ऑप्शन आएगा। तो आपको सबसे पहले प्रीव्यू पे क्लिक करके अपना डिटेल्ड पूरा एप्लीकेशन जो है उसको देख लेना है। आप प्रीव्यू पे जैसे क्लिक करेंगे, इस तरह का आपके सामने आपका एप्लीकेशन पेज ओपन हो जाएगा। सारी डिटेल को अच्छे से मिला लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट के लिए जा सकते हैं। अब हम क्लिक करेंगे मेक पेमेंट के ऑप्शन पे। प्रीव्यू के बाद जैसे आप मेक पेमेंट पे आएंगे, आपके सामने यहाँ दिखाएगा पाँच सौ रुपये की आपकी फ़ीस लगने वाली है, ठीक है। नीचे आएगा I accept and continue का ऑप्शन, ठीक, इस पर आपको क्लिक करना है एंड पे पे आपको फिर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप पे वाले पेज पे जाएंगे, तीन अटैम्प्ट यहाँ पे मिलेगा आपको पे करने का, तो आप एक बार में पे कर लीजिएगा आसानी से। आप debit card, credit card, net banking, UPI, इन सब में से किसी भी ऑप्शन से पेमेंट अपना कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आप लोग अपना एप्लीकेशन का प्रिंट आउट ले लीजिएगा, उसको अपने मेल आईडी पे या अपने गूगल ड्राइव में या अपने फ़ोन में सुरक्षित रख लीजिएगा, जिससे आपको बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो।
तो यहाँ पे हमने आपको ISRO SDSC SHAR की तरफ से जो आई हुई वैकेंसी थी उसके फॉर्म फिलअप करने के प्रोसेस के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आप अब आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर पाएंगे। अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा और हमारे साथ टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाइएगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में।